अब तो है तुमसे हर खुशी अपनी उनका दामन छोड़ दीजी ये मेरे बस में नहीं और जो मेरे बस में नहीं उसे मैं कैसे कर सकती हूँ आज हम आपको एक ऐसी लफ स्टोरी का किस्सा बताने जा रहे हैं जिसको लेकर आज भी अगर चर्चा हो जाए तो भारी मजमा लग जाता है ये कहानी है अमिताप जया और रेखा की वो दोर था 1977 का जब रेखा मांग में सिंदूर भर कर और मा बनने की खबरे मीडिया में दे कर अमिताप से रिष्टा जग्जाहिर करने में लगी थी दुसरे दरफ जया शांती से अपने परिवार को बिखरने से बचाने का प्रयास कर रही थी एक दिन जब अमिताप किसी शूटिंग के सलसले में मुंबई से बाहर थे उस दिन जया ने रेखा को फोन किया जया का फोन उठाते हुए रेखा सोच रही थी कि जया बच्चन उन्हें भला बुरा सुनाएंगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ जया ने फोन करके रेखा को अपने घर डिनर पर बुराया रेखा सोच रही थी कि जया अपने घर बुला कर उन्हें बेईज़त करेंगी और रोना पीटना मचेगा रात के वक्त रेखा सजधच कर जया के घर पहुची रेखा के मुकावले जया बिलकुल सादे कपड़ों में थी उन्होंने रेखा का स्वागत किया और धेर सारी बातचीत की लेकिन इस बातचीत में अमिताप का जिक्र बिलकुल नहीं था जया ने रेखा को अपने घर का इंटीरियर दिखाया गाजन दिखाया और काफी सदका किया डिनर के बाद जब रेखा घर लोटने लगी तो उन्हें विदा करते हुए जया ने एक खास बात कही जिसे सुनकर रेखा के पैर उतरे जमीं किसर गई जया ने दर्वाजे पर रेखा से कहा चाहे कुछ भी हो जाए मैं अमित को नहीं चोड़ूँगी अगले दिन मीडिया में जया के डिनर और रेखा पर खूप किसे चले लेकिन न तो जया ने कुछ कहा और नहीं लेखा ने मुझ खुला इस जिनर के बाद एक आएक आमिताप के जिन्दगी काफी बतल गई मेरा जीवन तो है तेरा साया तेरी पूजा करू मैं तो हर दम